हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो आप लोग से मैं छोटा सा कला वर्ग का टेस्ट लूंगा, special U P B Ed entrance exam दो हज़ार बाईस के लिए। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे बारह। अगर आप लोग बारह में से पच्चीस प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी कला वर्ग की तैयारी अच्छी है। तो चलिए इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। और ये सारे क्वेश्चंस मैं पहले की क्लासेस में जो है करवा चुका हूँ, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि पच्चीस में से आपका कम से कम अट्ठारह प्रश्न सही होगा। तो पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्लासेस का टाइमिंग आप लोग देख सकते हैं, टाइम से आप लोग क्लास को देख लिया करें। साथ ही अगर आपको हमारा क्रैश कोर्स चाहिए, यानी कि बीएड एंट्रेंस एग्जाम का पूरा मटेरियल चाहिए, तो आप लोग ये हमारा क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी हूँ, आप लोग परचेज कर सकते हैं मात्र एक सौ उनचास रुपये में। इसमें आपको Hindi, G K, reasoning subject ability के पाँच हज़ार से ज़्यादा इसमें आपको टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। हिंदी लैंग्वेज में क्वेश्चन होंगे, चार सौ नब्बे पेज की पी डी एफ है, इसमें वही क्वेश्चन लगाए गए हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। कुछ डाउट्स वगैरह हो तो कमेंट बॉक्स में क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग Instagram पर भी हमें डी एम कर सकते हैं। Instagram I D का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, मनरेगा के अंतर्गत किसी ग्रामीण निर्धन व्यक्ति को अधिकतम कितने दिन तक का जो है रोजगार मिल सकता है? एक सौ अस्सी, एक सौ बीस, सौ दिन या नब्बे दिन। सभी लोग पहला का जवाब देने का प्रयास करेंगे। मनरेगा के अंतर्गत किसी ग्रामीण निर्धन व्यक्ति को अधिकतम कितने दिन तक का जो है रोजगार मिल सकता है? मैं आपको बता दूं कितने दिन का मिल सकता है, सौ दिन का मिल सकता है। ठीक है, ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और मोस्टली को सभी लोगों को इसका आंसर पता रहा होगा। ठीक है, चलिए, अनुसूचित बैंक एक ऐसा बैंक है जो क्या है, अच्छे से प्रश्न को पढ़िए फिर आप लोग इसका आंसर बताएंगे। अनुसूचित बैंक एक ऐसा बैंक है जो जो है भारतीय रिजर्व बैंक की दूसरी सूची में जो है यानी कि अनुसूची में शामिल हो। अनुसूचित बैंक ऐसा बैंक है जो भारतीय रिजर्व बैंक की दूसरी अनुसूची में शामिल हो, वही अनुसूचित बैंक कहलाता है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, काली मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है। अभी इससे मतलब एक और मतलब क्वेश्चन बनता है, उसको आपको मैं बताऊंगा। तो काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। काली मिट्टी यानी कि रेगुर मिट्टी किस खेती के लिए जो है सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है? तो कपास की खेती के लिए। ठीक है, का से कपास, का से काली मिट्टी, ऐसे याद कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है? पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है? चौवन को जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो अष्टाध्यायी के लेखक कौन है भाई? पाणिनि। ठीक है, तो पाणिनि द्वारा रचित पुस्तक का नाम है अष्टाध्यायी, आठ अध्यायों का समूह। ठीक है, इसमें बताइए कौन सा समास है। जब जवाब देंगे सभी लोग कौन सा समास है। चलिए, खिज्र खान ने कौन से राजवंश का जो है प्रारंभ किया था? खिज्र खान ने कौन से राजवंश का प्रारंभ किया था? पचपन का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
खिज्र खान ने कौन से राजवंश का प्रारंभ किए थे? तो ये जो है सैयद वंश का जो है सैयद राजवंश का प्रारंभ किए थे खिज्र खान। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बीएड दो हज़ार बाईस में करना है बेहतरीन अंकों के साथ। अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी यूपी बीएड की अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी और ऑथेंटिक अपडेट आपको देखने को मिलेगी। चलिए, वायु दाब को मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? जवाब दीजिए, वायु दाब को मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बैरोमीटर। क्या कहते हैं? बैरोमीटर कहते हैं। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्वादन से आशय निम्नलिखित में से किससे है? स्वादन से आशय निम्नलिखित में से किससे है? सत्तावन का जवाब देंगे। स्वादन से आशय निम्नलिखित में से किससे है? तो स्वाद से, ठीक है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, किसी तरंग की प्रबलता उसके निम्नलिखित में से जो है किसके अनुपात में होती है? जवाब देंगे सभी लोग, किसी तरंग की प्रबलता उसके निम्नलिखित में से किसके अनुपात में होती है? और सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे। लाइक करने से कुछ नहीं, थोड़ा मोटिवेट होता हूं। और बेहतरीन क्लासेस कल से आपकी होंगी, ज़बरदस्त क्लासेस होंगी। बस ईमानदारी से आप लोग जुड़ जाएं और ईमानदारी से आप लोग पढ़ाई करें। गवर्नमेंट सीट आपको लेना है तो लेना है। दस हज़ार सीट में आप लोग ये मान के चलिए कि मेरी एक सीट पक्की है, यही मान के आप लोग जो है तैयारी करें। तो किसी तरंग की प्रबलता उसके निम्नलिखित में से किसके अनुपात में होती है? तो वो जो है अनुपात में होती है, मैं आपको बता दूं, आया आयाम का जो है वर्ग के अनुपात में होती है, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, लाइक करें, शेयर करें, दूसरों की भी हेल्प आप लोग करें। चलिए, यंत्रों की निम्नलिखित सूची में से जो है नेटवर्क लेयर के लिए कौन सा यंत्र प्रयुक्त होता है? और मैं आपको बता दूं, एडमिशन तो आपका बीएड में हंड्रेड परसेंट होगा। आप लोग हमारे चैनल से स्टडी कर रहे हैं। उसके बाद जब आप लोग टेट सीटेट का एग्जाम देंगे, कैसे इन दोनों एग्जाम्स को क्वालिफाई किए जाते हैं ये आपको मैं बताऊंगा। जैसे मैं टेट सीटेट एग्जाम को क्वालिफाई किया हूं अच्छे नंबरों से, वैसे ही आपको मैं बताऊंगा। मात्र आप लोग बीस दिन पढ़कर बीस दिन पढ़कर सीटेट एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि सीटेट का थोड़ा छोटा सिलेबस है और मतलब डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ज़्यादा बड़ा बड़ा चैप्टर्स नहीं है। हाँ, थोड़ा इस बार ऑनलाइन की वजह से थोड़ा पैटर्न चेंज हो गया था, ठीक है। इस बार थोड़ा जो पेपर था उसका लेवल थोड़ा हार्ड था पिछली साल की अपेक्षा, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिए, क्लियर होगा आपका, क्वालिफाई होगा, दोनों एग्जाम क्वालिफाई होगा। बस जुड़े रहें, आगे भी आपको टेट सीटेट की तैयारी इसी चैनल के द्वारा करवाई जाएगी। तो यंत्रों की निम्नलिखित सूची में से नेटवर्क लेयर के लिए कौन सा यंत्र प्रयुक्त होता है? तो वो प्रयुक्त होता है राउटर। क्या? राउटर। मैं आपको इसलिए बताता हूं कि ईमानदारी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे बीएड में भाई आपका एडमिशन होगा, गवर्नमेंट ना सही प्राइवेट हो जाएगा, तो आगे जो आपका साल जैसे नहीं बर्बाद होता, क्योंकि बहुत सारे लोग फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर नहीं कर पाते हैं, वो चीज़ें मैं आपको शेयर करता रहूँगा इसी चैनल पे, ठीक है। चलिए, एन टी पी सी एक केंद्रीय लोक क्षेत्र उद्यम है जो निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? साठ का जवाब देंगे। एन टी पी सी ये एग्जाम वाला नहीं है, ठीक है, तो इसका संबंध है आपका विद्युत से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दवा का जो है एक एंटी हिस्टामाइन के रूप में प्रयोग किया जाता है?
जब आप लोग दूसरों की एक्सपीरियंस से कोई चीज़ सीखेंगे तो आप लोग जल्दी सीखेंगे, ठीक है, क्योंकि उल्टी खीली आप लोग गाड़ेंगे दीवार पे तो वो जल्दी नहीं गड़ेगी, सीधी खील आप लोग गाड़ेंगे तो वो जल्दी गड़ेगी, ठीक है। दूसरों की आप लोग हेल्प लिया करें, जैसे मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ और बहुत ही अच्छी हेल्प कर रहा हूँ आप लोगों की। आगे भी टेट सी टेट में तो मतलब ज़बरदस्त क्लासेस होंगी। अभी आप लोगों को कल से ही क्लासेस देखने को मिलेगी बीएड एंट्रेंस एग्जाम की ज़बरदस्त। किस दवा का एक एंटी हिस्टामाइन के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो वो दवा है प्रोमेथाजाइन। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? तो ये किया करता था प्रयाग में। कहाँ पे किया करता था? प्रयाग में। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, श्वेत प्लेग को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? श्वेत प्लेग को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? तो इसे मैं आपको बता दूं क्षय रोग के नाम से जाना जाता है, यानी कि टी बी। ऑप्शन इसका जो है सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रेष्ठ प्रतिभूतियां क्या हैं? श्रेष्ठ प्रतिभूतियां क्या हैं? चौंसठ का जवाब देने का प्रयास करेंगे। श्रेष्ठ प्रतिभूतियां क्या हैं? तो श्रेष्ठ प्रतिभूतियां सरकार द्वारा जारी की गई जो है प्रतिभूतियां हैं। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति जो है किसके परामर्श से संसद के सभी सत्र आयोजित और स्थगित करता है? अच्छा प्रश्न है, राष्ट्रपति किसके परामर्श से संसद के सभी सत्र आयोजित और स्थगित करता है? तो वो प्रधानमंत्री की सलाह से करता है, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर देंगे सभी लोग। चलिए, कैवल कौन से धर्म से संबंधित है? और ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैं पहले की क्लासेस में करवा चुका हूँ, टॉपिक वाइज की क्लासेस में करवा चुका हूँ, तो पिछली क्लासेस को जाके देखिए, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। कैवल, कैवल का जो संबंध है मैं आपको बता दूं किस धर्म से है, जैन धर्म से, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, किस उद्योग द्वारा जो है बॉक्साइट कच्चे माल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है? किस उद्योग द्वारा बॉक्साइट कच्चे माल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है? वो एल्युमिनियम। ऑप्शन इसका जो है ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। घटकों के बीच गुरुत्वाकर्षण द्वारा भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारों, धूल और गैस को क्या कहते हैं? और हाँ, कला वर्ग में अगर आपको स्कोर करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जो हैं जी के जी एस पे फोकस करें, क्योंकि इसमें पचास में से कम से कम आपको पच्चीस से तीस क्वेश्चन जी के जी एस के देखने को मिलेंगे, तो डबल फायदा होगा। उधर आपका जी के भी पोर्शन सही हो जाएगा, इधर आपका एबिलिटी वाले में भी सही हो जाएगा। तो घटकों के बीच गुरुत्वाकर्षण द्वारा भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारों, धूल और गैस को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं, ध्यान रखिएगा, मंदाकिनी यानी कि आकाशगंगा। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, जो है निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करके उष्मीय विद्युत पैदा की जाती है? किसका प्रयोग करके उष्मीय विद्युत पैदा की जाती है? तो कोयला हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, पेट्रोलियम हो गया, इनका प्रयोग करके विद्युत माने कि मतलब उष्मीय विद्युत पैदा की जाती है। तो ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, जब लोहे में जंग लग जाता है तो उसका वजन क्या होता है? घटता है, बढ़ता है या वही रहता है? ये जबरदस्त प्रश्न है, बहुत एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो ये क्वेश्चन मतलब पूछा ही जाता रहता है। तो जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। जब लोहे में जंग लग जाता है तो उसका वजन क्या होता है?
तो जब लोहे में जंग लग जाता है तो उसका वजन जो है आपका बढ़ जाता है, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, पृथ्वी पर सबसे शुष्क स्थान कौन से देश में है? पृथ्वी पर सबसे शुष्क स्थान कौन से देश में है? वो है चिली देश में, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, अमेरिका के चिली में। चलिए, एक महान रोमानी नाटक कादम्बरी के लेखक कौन है? स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है एग्जाम के लिए। तो कादम्बरी के जो लेखक हैं वो कौन है? सेवेंटी टू का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कादम्बरी के लेखक हैं बाणभट्ट। ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत में पुर्तगालियों का मुख्यालय था? यह भी बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कौन सा वो स्थान है जो भारत में जो है पुर्तगालियों का स्थान था? तो वो था गोवा, जो कि जो है पुर्तगालियों का मुख्यालय था, ठीक है। चलिए, बी वाला करेक्ट हो गया। चलिए, वायुमंडल में आर्द्रता मापने के लिए प्रयुक्त यंत्र को क्या कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया था वायुमंडल वायुदाब मापने के लिए, अब यहाँ पे आ गया वायुमंडल में आर्द्रता मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो है प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है आर्द्रता मापने के लिए, ठीक है। डी वाला करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन, पंकज आडवाणी का संबंध जो है किस खेल से जुड़ा हुआ है? पंकज आडवाणी का संबंध, पंकज आडवाणी का संबंध किससे है? तो ये रहा लास्ट क्वेश्चन, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर बिल्कुल भी करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much. कुछ डाउट्स वगैरह तो क्लियर कर सकते हैं Instagram या कमेंट बॉक्स में।